Hi friends, welcome back to Nidhi's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं पनीर अंगारा। पनीर अंगारा की रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, आप मेरी रेसिपी को रेसिपी को देखिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है और आपको आगे की रेसिपी क्या चाहिए वो भी मुझे बताइए। तो फ्रेंड्स, हम अंगारा पनीर की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया एक पेन पेन में मैंने डाल दिया दो टीस्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है, हम इसमें डाल देंगे इलायची, करी पत्ता, तेज पत्ता, दालचीनी। अब हम इसमें डाल देंगे एक चॉप्ड किया हुआ प्याज। हमको अच्छे से बारीक चॉप्ड करना है। हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक डालने से प्याज जल्दी से भुन जाते हैं। प्याज को हम ब्राउन कलर होने तक भूनेंगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक व लहसुन का पेस्ट डालकर हम इसे मिक्स करेंगे। इसे भी हम दो मिनट तक भूनेंगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेब, टेब, एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। ये सभी मसाले डालकर मैं इसको मिक्स करूँगी। अब हम मसाले को अच्छे से पकाएँगे। मैं इसमें डाल दूँगी जीरा पाउडर और गरम मसाला। गरम मसाला से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हमें इसे दो मिनट तक पकाना है। अब मैं डाल दूँगी एक से दो टमाटर की प्यूरी मैंने मिक्सर में बना ली थी। टमाटर की प्यूरी बना कर डालने से बहुत ही अच्छी ग्रेवी आती है सब्ज़ी में। इसे हमें दो से तीन मिनट तक पकाना है। हमारा जो ये मसाला है, इसकी ग्रेवी है, हम इसको जितना पकाते हैं उतनी ही ये बहुत ही टेस्टी लगती है सब्ज़ी। इसमें डाल दी मैंने कसूरी मेथी। इसे भी हम मिक्स करेंगे और कुछ सेकंड के लिए हम इसे भी पकाएँगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी काजू का पेस्ट। मैंने काजू पीस कर इसका पेस्ट बना लिया है, क्योंकि ये इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इससे सब्ज़ी का टेस्ट दोगुना हो जाता है, इसलिए आप इसमें अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रख दूँगी। हम मसाले को जितना पकाएँगे उतना ही हमारी सब्ज़ी टेस्टी हो जाएगी। हमें मसाले को तब तक पकाना है जब तक हमारा मसाला तेल ना छोड़ दे। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक से दो कप पानी और हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे 200 ग्राम पनीर। पनीर कैसे बनाते हैं, पनीर की रेसिपी मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है, आप उसमें देख सकते हैं कि पनीर कैसे बनता है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक और डाल दूँगी क्योंकि मैंने पहले थोड़ा सा थोड़ा कम नमक डाला था। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक यूज में ले सकते हैं आपके क्वांटिटी के लेवल से। अब हमें इसे ढककर दो मिनट और पका लेंगे। देखिए हमारी सब्जी में बॉयल आना शुरू हो गई है। हम इसको मिक्स कर लेंगे। हमारी सब्जी में कितनी तरी और कितनी अच्छी दिख रही है। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा चॉप्ड किया हुआ पनीर और हरा धनिया। हरा धनिया डालकर मैं इसे गार्लिक कर लूँगी। अब हम सबसे इम्पोर्टेंट अंगारा पनीर वाली जो हमने रेसिपी बताई वो हम शुरू करते हैं। मैंने लिया एक जला हुआ कोयला, उस पर मैंने डाल दी हींग और थोड़ा सा घी। अब हम इसको ढक देंगे ताकि इसका जो धुआँ है ये सब्जी में चला जाएगा और इससे सब्जी का टेस्ट बढ़ जाएगा। इसे ही Angara Paneer Ki Sabji बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएँ। मेरे रेसिपी को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल पर जो नए हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को।